RBI ने शुक्रवार को क्रेडिट पॉलिसी की समिक्षा का अईलान किया है RBI ने इस बार भी ब्याजदरों में कोई बदलाव नहीं किया RBI ने रपोरेट 4 प्रतिश्चत पर बरकरार रखा तो वितवश 2022 में 10.5% GDP ग्रोथ का अनुमान जताया है आम बजट के बाद उम्मीद लगाए बैठे मिडल क्लास को एक बार फिर निराशा हात लगी भारती रिजर्व बैंक ने शुक्रवार को फ्रेडिट पॉलिसी की समिक्षा का अईलान किया और RBI ने इस बार भी ब्याजदरों में कोई बदलाब नहीं किया है RBI के गवर्नर शक्तिकांदास ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फरेंस में एलान करते हुए कहा कि MPC ने सर्वसंबती से रेपोरेट को यथावत रखने का फैसला किया है इसका मतलब रेपोरेट अभी पी 4 फीसदी और रिवर्स रेपोरेट 3.35 फीसदी ही रहेगी आपको बता दें कि रेपोरेट वो दर है जिस पर RBI बैंकों को लोन देता है आपको बता दें कि वित्वर्ष 2021-22 का बजट पेश होने के बाद ये RBI की पहली पॉलिसी है 6 सदस्यों वाली MPC की बैठ हग बुदवार 3 फरवरी से शुरू हुई थी सेंट्रल बैंक ने पिश्टी साल फरवरी से अब तक रेपोरेट में 1.15 फीसदी की कटोती की है रिवर्स रेपोरेट को भी 3.35 फीसदी पर ही रखा गया है साथी MSF और बैंक रेट में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है और ये पहले की ही तरह 4.25 फीसदी रहेगा आपको बता दें कि RBI की नजर राजगोशिय खाटे को कम करने पर है यही कारण है कि एक्सपर्ट पहले ही इस बात का अंधासा लगा रहे थे कि ब्याजदरों में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा साथ ही ब्याजदरों को पहले ही काफी कम किया जा चुका है ऐसे में इस बार भी उम्मीद कम थी आपको बता दें कि आम बजट 2021-22 पेश होने के बाद पहली बार रिजर्व बैंक ने क्रेडिट पॉलिसी की समिक्षा की है रिजर्व बैंक ने अगले वितवर्ष 2021-22 पे जीडिपी में 10.5 फीसदी की बढ़त कानुमा अन लगाया है आर्बिय गवर्नर ने कहा कि धीरे-धीरे घरों की बिक्री में सुधार हुआ है साथ ही अब लोगों के खर्च करने की शमता एक बार फिर रिकवर हो रही है हाल ही में जो आम भजट पेश किया गया है उससे निवेश के स्थिती सुभरने की उम्मीद है शक्तिकान दास की ओर से प्रिस कॉंफरेंस में बताया गया कि जनवरी मार्च के बीच महंगाईदर 5.2 फीसदी तक रह सकती है आर्बिय मॉनिटरी पॉलिसी की निर्णे वाले दिन शेयर बाजार में फिर रिकॉर्ड रैली देखने को मिल रही है पांच फरवरी के कारोबार में सेंसिक्स और निफ्टी दोनों इंडेक्स ने अपना नया रिकॉर्ड बना दिया है सेंसिक्स जहां पहली बार 51,000 के पार निकल गया वहीं निफ्टी ने भी 15,000 का बैरियर तोड़ दिया है माना जा रहा है कि बजट के वाद RBI के एलानों से भी बाजार में पार्टी जारी रह सकती है आज सेंसिक्स ने 51,031 का नया रिकॉर्ड चू लिया है स्पेशल डेस्क टोटल निउस